सिगमंड फ्रायड के अनमोल विचार। मोरविया के एक नगर में 6 मई 1855 को साधारण यहूदी परिवार में फ्रायड का जन्म हुआ। बाद में पूरा परिवार वियना चला गया। यहाँ फ्रायड ने मृत्यु के एक वर्ष पूर्व तक अपना जीवन व्यतीत किया। बाल्यावस्था में फ्रायड ने बाइबिल का अध्ययन किया। वियना विश्वविद्यालय में वे चिकित्सा के विद्यार्थी रहे, लेकिन वे डॉक्टर नहीं बनना चाहते थे, इसलिए वे दैहिकी में अधिक रुचि लेने लगे। बाद में फ्रायड शार्को के संपर्क में आए और पेरिस में रहकर उनके साथ एक वर्ष तक अध्ययन किया। इन्होंने मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया। अब हम चर्चा करते हैं फ्रायड के अनमोल विचार की, जिससे व्यक्ति का जीवन प्रभावित होता है। एक महान प्रश्न जिसका उत्तर कभी नहीं दिया गया है और स्त्रियों पर अपने तीस वर्षों के शोध के बावजूद जिसका उत्तर मैं नहीं दे पाया हूँ, एक औरत क्या चाहती है? एक इंसान का अचेतन दूसरे के चेतन से गुजरे बिना उस पर प्रतिक्रिया कर सकता है। प्रेम और काम, काम और प्रेम, बस यही तो है। जिस तरह किसी को आस्था के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता, उसी तरह किसी को नास्तिकता के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। पुरुष जितना सोचते हैं उससे कहीं अधिक नैतिक होते हैं और जितना वे सोच सकते हैं उससे कहीं अधिक अनैतिक। पुरुष तब तक मजबूत होते हैं जब तक वे एक मजबूत विचार का प्रतिनिधित्व करते हैं। जब वे इसका विरोध करते हैं तो वे शक्तिहीन हो जाते हैं। अधिकांश लोग वास्तव में स्वतंत्रता नहीं चाहते हैं, क्योंकि स्वतंत्रता में जिम्मेदारी शामिल है और अधिकांश लोग जिम्मेदारी से डरते हैं। जब हम प्यार करते हैं तो हम कभी भी दुख के खिलाफ इतने रक्षाहीन नहीं होते। मनुष्य मजाकिया है। वे उस व्यक्ति के साथ रहना चाहते हैं जिससे वे प्यार करते हैं, लेकिन खुले तौर पर स्वीकार करने से इनकार करते हैं। कुछ तो डर के मारे स्नेह की जरा सी भी निशानी दिखाने से डरते हैं। डर है कि उनकी भावनाओं को पहचाना नहीं जा सकता है। लेकिन इंसानों के बारे में एक बात मुझे सबसे ज़्यादा हैरान करती है कि वह है अपने स्नेह की वस्तु से जुड़ने का उनका सचेत प्रयास, भले ही वह उन्हें धीरे धीरे भीतर ही क्यों ना मार दे।
जो प्रतीक्षा करना जानता है, उसे किसी रियायत की आवश्यकता नहीं है। ज्ञान के फल जितने अधिक मनुष्य के लिए सुलभ हो जाते हैं, उतना ही व्यापक रूप से धार्मिक विश्वास का पतन होता है। मेरा प्यार मेरे लिए कुछ मूल्यवान है, जिसे मुझे बिना सोचे समझे फेंकना नहीं चाहिए। एक व्यक्ति जितना बाहर से परिपूर्ण होता है, उसके अंदर उतने ही अधिक राक्षस होते हैं। नेतृत्व की चुनौती मजबूत होना है, लेकिन कठोर नहीं। दयालु बनो, लेकिन कमज़ोर नहीं। बोल्ड हो, लेकिन धमकाने वाला नहीं। विचारशील बनो, लेकिन आलसी नहीं। विनम्र बनो, लेकिन डरपोक नहीं। अभिमानी हो, पर अभिमानी नहीं। हास्य है, लेकिन मूर्खता के बिना। अगर तुम नहीं कर सकते हो तो छोड़ दो। आपकी कमजोरियों में से ही आपकी ताकत आएगी। हर जीवन का लक्ष्य मृत्यु है। मन एक हिमखंड की तरह है। यह पानी के ऊपर अपने एक सातवें हिस्से के साथ तैरता है।